जीना कौन सा आपको अपने घर में बनाना चाहिए, किस जीना को आप बनाएंगे तो ज़्यादा मजबूती मिलता है और जो और डिज़ाइन में भी खूबसूरत आपका जीना लगना चाहिए, क्योंकि जीना मजबूत चाहिए और खूबसूरत हो तो फिर घर की सुंदरता बढ़ जाती है। तो बेसिकली दो तरीके का जीना जो होता है आजकल रेसिडेंशियल जो मकान होते हैं उसमें बनाए जाते हैं। एक जो यहाँ आप देख रहे हैं कि ये chain stair इसको बोलते हैं, ठीक है, स्लैब लेस stair भी इसे बोल सकते हैं। यानी जो इसमें जो सरिया बांधा जा जाता है वो मैं यहाँ पे सरिया आपको बताऊंगा कि कैसे बांधना है। और सबसे पहले बता दूं कि जो दूसरा जीना होता है वो होता है स्लैब वाला stair, जैसा आप यहाँ फ़ोटो में देख रहे हैं। पहले हम क्या करते हैं, तीन से चार इंच की उसकी स्लैब डालते हैं, फिर उस पर हम फ्रेम लगा के लकड़ी का, और फिर उसमें कंक्रीटिंग भर दें उसका स्टेप काटने के लिए, या फिर ईंटे के चिनाई जुड़ाई करके हम स्टेप बनाते हैं। तो जो वो जीना होता है जो स्लैब वाले होता है वो दोस्तों उतना मजबूत नहीं होता है, क्योंकि उसमें क्या है कि हम सिर्फ स्लैब डाल देते हैं और सिंपल सीधा सीधा एक एक सरिया उसमें डाल देते हैं। बहुत जगह होता है कि डबल जाल में भी जान बनाया जाता है। लेकिन जो chain stair है इसमें देखिए, इसमें थोड़ा सा सरिया आपका बढ़ता है, लेकिन डिज़ाइन इसका काफ़ी खूबसूरत निकल के आता है और ये काफ़ी मजबूत भी होता है। अब चलिए मैं इसको बता दूं कि ये बनाना कैसे है। तो मेन होता है हमारा इसमें स्टील बाइंडिंग का। ये थोड़ा सा वही लोग कर पाएंगे जिनको पहले वो काम किए होंगे या जो सरिया वाला एक्सपीरियंस में आदमी हो। इसमें सबसे पहले मैं आपको दिखा दूं तो आप देख रहे हैं कि इसमें जहां से जीना नीचे से स्टार्ट हो रहा है, यहाँ आप देख रहे हैं कि रिंग बनाया गया है, यानी कि जितना हमारा ये चौड़ा स्टेप है आपका, ये आप जानते हैं कि दस से ग्यारह इंच का हमारा स्टेप दिया जाता है, तो ग्यारह इंच तक ये हमारा आप देख रहे हैं कि रिंग बनाया गया है। और रिंग की जो चौड़ाई है वो तीन इंच का रखा गया है, क्योंकि इसमें जो ढलाई होगा वो कम से कम तीन इंच का होगा, तीन से साढ़े तीन इंच का होगा, तो थोड़ा सा कवर मिल जाएगा। तो ढाई इंच आप चौड़ा रख सकते हैं और अंदर अंदर ढाई और बाहर बाहर तीन इंच का आप रिंग बना सकते हैं। और जो इसमें आप देख रहे हैं कि एक नीचे से यानी जो स्टेप पे हमारा हॉरिजॉन्टल रिंग दिया गया है, फिर उसी से फंसा के फिर ऊपर वाला हमारा रिंग बनाया गया है, जो कि हमारा राइजर यानी जीना जो खड़ा होगा। स्टेप एक तो पट हो गया, एक सीधा सीधी खड़ी जो हो गई उसके लिए खड़ी एक रिंग लगाई गई है, आप जैसा देख रहे हैं। उसका भी जो रिंग का साइज होगा दोस्तों वही आपका जितना खड़ा होगा, जैसे कि मान लीजिए कि छः से सात इंच हम राइजर रखते हैं ताकि हमारे चढ़ने में दिक्कत ना हो, तो कम से कम यहाँ देख रहे हैं कि सात से आठ इंच का वो लंबा आपको रिंग बनाना है और चौड़ाई वही ढाई से तीन इंच का आपको देना है, ठीक है। और यहाँ आप देख रहे हैं कि जैसे एक नीचे से रिंग गया और वहाँ पे उसको तीन सरिये वहाँ पे दस एम एम का दिया गया है, उसमें वो फंसा दिया गया है। फिर उसी तीन सरिये से ऊपर जो हमारा रिंग उठ रहा है उसको फंसा के ऊपर उठाया गया।
यानी जहाँ जहाँ जॉइंट हो रहा है एक दूसरे से रिंग, वहाँ पे तीन तीन सरिया तीन तीन सरिया आपको देते जाना है। अब जैसे ऊपर में आप देख रहे हैं जहाँ ये छत से हमारा जीना ज्वाइन हो रहा है वहाँ पे आपको एक बीम दे देना है। बीम में आपको जीना का जो सरिया आता है वो फंसाना है। और ये साइड से आप देख रहे हैं, ये आपको दिख रहा है एक पतला यहाँ पे बीम भी प्रोवाइड किया गया है इसके सपोर्ट के लिए। यानी दोनों साइडों में आपको बीम ज़रूर यहाँ पे प्रोवाइड करना है। बीम देने से जो जीना होता है, बहुत जगह देखा जाता है कि जीना हमारा गिर जाता है। क्यों गिरता है? इसलिए गिरता है क्योंकि हम वहाँ बीम नहीं प्रोवाइड करते हैं, डायरेक्ट ईंट की दीवार पर रख देते हैं। तो कभी भी आपको बीम दे के उसमें जीने का सरिया को सपोर्ट देना है। तो chain staircase आप अपने घर में बनाते हैं तो कुछ ऐसा आपको ज़बरदस्त डिज़ाइन देखने को मिलता है। तो घर के लिए बहुत ही अच्छा ये जीना है। इसमें जो डिज़ाइन होता है सिर्फ स्टेप के डिज़ाइन में ये नीचे और ऊपर से बनता है। तो जो कंक्रीट का जो बेस हम बनाते हैं दूसरे जीने में एक बेस बनाइए, फिर ऊपर से उसका स्टेप काटिए, या तो कंक्रीट का स्टेप दीजिए, नहीं तो फिर ईंट का स्टेप बनाइए। जैसा कि आप यहाँ देख रहे हैं कि इस जीने के लिए हम क्या कर रहे हैं कि पहले उसका चार इंच तीन इंच का बेस बनाते हैं। पूरा ये सरिया बांध लिए हैं, अब इसमें रोड़ी डाल के इसके बेस को हम ढलाई करते हैं, या तो इसी के साथ फिर शटरिंग लगा के और फिर हम स्टेप उसी कंक्रीट का काट देते हैं, और नहीं तो बाद में जैसे मैं आगे इस वीडियो में आपको दिखाऊंगा उसमें ईंट का हम स्टेप बना लेते हैं। तो इसमें होता क्या है कि एक चार इंच तीन इंच का आप अलग से बेस बनाते हैं, फिर उसका स्टेप काटते हैं, तो उसमें जो लेबर का खर्चा है वो भी बढ़ जाता है, लोड भी जीने का बहुत बढ़ जाता है, क्योंकि एक तो आप बेस बना रहे हैं तीन चार इंच का, उसका पूरा वो छत डाल रहे हैं, फिर उसके बाद उस पर स्टेप के लिए रोड़ी डाल रहे हैं, नहीं तो ईंट का चिनाई कर रहे हैं। तो उसमें क्या है कि इसका लोड भी बहुत बढ़ जाता है बिल्डिंग पे। और इसका जो डिज़ाइन देखिएगा नीचे से ये सिंपल डिज़ाइन दिखता है। तो अगर आप अपने घर में बनाना चाहते हैं तो मैं कह रहा हूँ कि आप chain staircase जो होता है, जो आपको दिखाया मैं नीचे ऊपर से जो स्टेप की तरह दिखाई देता है सीढ़ी की तरह, वो चीज़ आप बनाइए, उसको अच्छे से उसमें पत्थर का काम करवा दीजिए, पेंटिंग का काम करा दीजिए, तो घर में जो है ये इस जीने की वजह से घर की सुंदरता काफ़ी बढ़ जाती है और उसका लोड भी बहुत हल्का होता है। तो आप उसको आराम से दीवार पर रेस्ट कर सकते हैं, ये वहाँ पे आप जो दीवार के किनारे बीम या छत पे बीम देके उस पर रेस्ट कर सकते हैं। तो इसे इसको गिरने या टूटने का भी चांस बहुत कम रहता है।